प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल फोर मोर वीडियो शेर लाइक एंड कमेंट्स बराए मेरबानी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप देख सकें शुक्रिया असलाम उलेकुम नाजरीन पाकिस्तान की मशूर खुबसूरत अदकारा और मॉडल जिसने अपनी वालदा की वफात के बाद दो बार खुदकुशी करने की कोशिश की मीडियो रूपोर्ट्स के मताबिक पाकिस्तान की मशूर मॉडल वअदकारा नाजिश जांगीर ने ये इनकिशाफ किया है कि उन्होंने अपनी वालदा की वफात के बाद नाउमीद होकर दो बार अपनी जान लेने की कोशिश की अदकारा ने मजीद बताया कि वो गुजिश्टा दस बरस से डिप्रेशन में मुब्तला हैं और इस से मुस्तकिल लड़ रही है वो इस बीमारी को शिकस देने के लिए कोशिश कर रही है समाजी राप्ते की वेब साइट इस्टाग्राम पर अदकारा नाजिश जाहंगीर ने अपनी बीमारी से मुतलिक खुलकर इज़ारे ख्याल करती एक तवील पोस्ट शेयर की उन्होंने बताया कि वालदा की वफात के बाद सब कुछ बेमानी हो गया था और वो बिलकुल नाउमीद हो गई थी सच बताओं तो मुझे अपनी जिन्दगी से ही नफरत हो गई थी अदकारा नाजिश जाहंगीर ने कहा कि वो अपनी इस केफियत को बयान करने और किसी से इसके मुतलिक बात करने से गुरेस करती है उन्होंने मजीद कहा कि वो गुजिश्टा दस बरस से दिमागी बीमारी पोस्ट ट्रामिटिक स्ट्रेस डिस ओर्डर का शिकार है इस बीमारी का इलाज ना करने से इसके तबाकुन असरात हो सकते थे नाजिश जांगीर ने अपनी पोस्ट में मजीद बताया कि ये बीमारी ना सिर्फ आपके घरवालों और दोस्तों से तालुकात को मतासिर करती है बलके ये आपको जजबाती मसाईल और सिहत से मुतलिक मसलों में भी मुपतला कर देती है अदाकरा नाजिश जांगीर ने बताया कि वो इस बीमारी से लडने के लिए अपनी मदद आपके तहट खुद खड़ी हुई और इन लोगों को तवज़ा का मरकस बनाया जिनके साथ इस तरह के वाकियात पेश आ चुके हैं उन्होंने मज़ीद बताया कि ऐसा करने से इन्हें लोगों की मायूसियों की वज़ुहात का पता चला और फिर अपनी भीमारी से निकलने में मदद मिली याद रहे अदाकरा नाजिश जांगीर ने 2015 में पाकिस्तान शोबिस इंडस्टी में केरियर का आगास किया उन्होंने मज़ीद कहा कि इस बीमारी से निकलने का ऐसा कोई भी फार्मोला नहीं है जो अचानक आपको खौफ से निकल कर ठीक कर दे अदाकरा ने मज़ीद कहा कि मैं सब के लिए दूआ करती हूँ कि इस बीमारी के शिकार अफराद इतने मजबूत हों कि अपने इस बीमारी के बारे में बात करें और इस से लड़ें अदकरा नाजिश चिहांगीर ने मजीद कहा कि उन्होंने इस बीमारी में मुबतला लोगों की होसला अफजाई करते हुए लिखा कि आपकी जिन्दगी में बेशतर मुकामात पर ऐसा भी होता है कि जब आप किसी से बात करना मुनासिब नहीं समझते किसी की बात भी सुनना नहीं चाहते और यही वो वक्त होता है जब आपको अपने दिल की बात करना होती है और अपने अंदर रहने वाली अफसूर्दगी का मुकाबला डट कर करना होता है अदाकारा नाजिश चाहंगीर ने कहा कि आप अपनी जिन्दगी में मस्पस चीजें तलाश करें और मन्फी चीजों को निकाल कर बाहर करें सब के साथ नर्मी से पेश आएं लोग जिन्दगी को जिस तरह गुजारना चाहते हैं इन्हें गुजारने दें और हर एक के बारे में अन्दाजे ना लगाएं याद रहे अदाकारा नाजिश चाहंगीर एक बेहतरीन मौडल है मौडलिंग के साथ साथ नाजिश चाहंगीर ने कई मशूर ड्रामों में अदाकारी की जिसे मद्दाहों ने बेहत पसंद किया जिसे नाजिश के लिए पसादाने लिए庭 नाजिशлем natives